नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे Rashifal Dham यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं तुला राशि फल के बारे में कि यह दिन तुला राशि वालों के लिए कैसा रहेगा, किन किन चीज़ों से इनको फायदा होगा और किन चीज़ों से इनको सावधान रहना होगा, इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी, करियर कैसा रहेगा, बिजनेस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ्य की महत्वपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में देंगे और साथ में बताएंगे कि आपका शुभ रंग और शुभ अंक क्या है। दोस्तों, वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाय भी बताएंगे जिससे आप अपने दिन को अच्छा और बेहतर बना सके। दोस्तों, आपकी भी राशि तुला है तो इस वीडियो को बिल्कुल भी मिस ना करें और इसे अंत तक जरूर देखें। वीडियो शुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को दबा दें जिससे समय-समय पर हमारी न्यू वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो चलिए दोस्तों, बात करते हैं कैसा रहेगा तुला राशि वालों के लिए आज का दिन। सबसे पहले बात करते हैं क्या आज आपके लिए पॉजिटिव रहने वाला है। दोस्तों, प्रॉपर्टी अथवा इन्वेस्टमेंट संबंधी योजना को क्रियान्वित करने का अनुकूल समय है। घर में वास्तु संबंधी नियमों का पालन करने से घर में सकारात्मक भी आएगी। बच्चों के करियर से संबंधित कुछ शुभ समाचार भी मिल सकता है। आज आपका गृह स्थिति सामान्य है, लेकिन किसी भी प्रतिष्ठित व्यक्ति से मुलाकात आपके लिए लाभदायक साबित हो सकती है। कुछ बेहतरीन जानकारियां हासिल होगी। नज़दीकी संबंधियों के साथ भी मुलाकात के अवसर बनेंगे और आपसी विचारों का भी आदान प्रदान होगा। दोस्तों, भाग्य की अपेक्षा कर्म पर विश्वास रखें। अपनी किसी भी प्लानिंग को क्रियान्वित करने से पहले पूर्ण विचार जरूरी है। इसे अपनी कमियों में सुधार लाकर उचित परिणाम हासिल कर सकते हैं। अपनी मेहनत और लगन के परिणाम शीघ्र ही मिल सकते हैं। दिन की शुरुआत अनुकूल रहेगी। व्यस्तता के बावजूद आप अपने रुचि संबंधी कार्यों के लिए भी समय निकाल लेंगे। युवाओं को कोई कंपटीशन एग्जाम संबंधी उचित परिणाम भी मिल सकता है। दोस्तों, किसी पारिवारिक समस्या को सुलझाने में आपका विशेष योगदान रहेगा। लोग आपकी योग्यता की सराहना करेंगे। दिन कुछ समान ही व्यतीत होगा, लेकिन आप अपनी योग्यता से मन मुताबिक कार्य में सफलता पा ही लेंगे। दोस्तों, भगवान का हाथ आपके सर पे है। आप कोई भी काम करेंगे तो अवश्य आप सफलता पाएंगे और अनेक जानकारियां, अनेक चमत्कारियां भी हासिल करेंगे। घर के वारिस सदस्यों का आशीर्वाद और स्नेह परिवार पर बना रहेगा। अध्यात्म से जुड़ी किसी विशेष बात को गहराई से जानने में रुचि रहेगी और कुछ नई जानकारियां भी हासिल होगी। किसी महत्वपूर्ण यात्रा को भी स्थगित करने का निर्णय लेना उचित रहेगा। दोस्तों, किसी भी नज़दीकी मित्र की सलाह आपके लिए किसी विशेष काम को पूर्ण करने में सहायता करेगी। उधार दिया हुआ पैसा भी आपस मिलने की संभावना है। समाज में सेवी कार्य के प्रति आपका विशेष योगदान रहेगा। दोस्तों, आपका नेगेटिव में किसी भी विपरीत परिस्थितियों में अपना आत्मविश्वास बनाए रखें। इससे जल्द ही परिस्थितियां समान भी हो जाएगी। अपने क्रोध और अहम जैसी कमियों पर सुधार लाएं, नहीं तो क्रोध से कोई भी काम सफल नहीं होगा।
क्रोध से आपको सब काम में घाटा ही लगेगा, इसलिए दोस्तों क्रोध पर कंट्रोल रखें, तभी आप कोई काम में आगे बढ़ सकते हैं। अपने क्रोध और अहम जैसी कमियों पर सुधार लाएं, इनकी वजह से कोई महत्वपूर्ण अवसर हाथ से निकल सकते हैं। क्रोध और आवेश को कंट्रोल नहीं रखेंगे तो आपको महत्वपूर्ण अवसर हाथ से निकल सकते हैं। दोस्तों व्यर्थ की गतिविधियों में ध्यान न देकर अपने कार्य में ही व्यस्त रहें। इस समय उचित बजट बनाकर चलना जरूरी है। कोई लोन लेने की योजना बनाई है तो उससे संबंधित अभी और अधिक जानकारियां लेने की जरूरत है। दोस्तों पुरानी नकारात्मक बातों की वजह से किसी करीबी के साथ कलह की स्थिति बढ़ सकती है। समझदारी से समस्या को सुलझाने का प्रयास करें। दोस्तों अपनी उपलब्धियों का ज़्यादा दिखावा न करें। किसी खास मित्र के साथ वैचारिक मतभेद की वजह से दूरियां आएगी। आपके विरोधी जलन की भावना से नुकसान पहुंचा सकते हैं, इसलिए सावधान रहें। आपके वहम और जिद्दी स्वभाव की वजह से किसी के साथ संबंधों में खटास आ सकती है। विद्यार्थियों का अपनी पढ़ाई के प्रति लापरवाही करना ठीक नहीं है। पारिवारिक समस्या को आपसी समस्या द्वारा सुलझाने का प्रयास करें। गुस्से और ईगो की वजह से कलह बढ़ सकता है। दोस्तों गुस्सा आदमी को कभी आगे नहीं बढ़ने देता है। गुस्सा आदमी का सबसे बड़ा दुश्मन होता है, इसलिए दोस्तों गुस्से पे कंट्रोल रखेंगे तो आप हर एक कार्य में सफलता पा लेंगे। नकारात्मक बातों को अपने ऊपर हावी ना होने दें, इस वजह से कोई काम बनते बनते बिगड़ भी सकते हैं। पड़ोसियों के साथ व्यर्थ के बाद बाद में न उलझें, इनकी वजह से आपके परिवार में तनाव रह सकता है। विद्यार्थी अपनी पढ़ाई को लेकर लापरवाह रहेंगे। दोस्तों आपके व्यवसाय संबंधी राजकीय मामलों में किसी अनुभवी व्यक्ति से मार्गदर्शन लेना जरूरी है। इस समय निर्धारित यात्राओं को टालना ही उचित है। नौकरी पेशा लोगों को अपना टारगेट हासिल करने में दिक्कतें रहेगी, लेकिन उच्च अधिकारियों का सहयोग भी मिलेगा। व्यवसाय की कर प्रणाली में कुछ परिवर्तन करने की जरूरत है, इससे व्यवसाय में गति आएगी। प्रतिष्ठित लोगों के साथ संबंध खराब न करें। सरकारी कार्यालय में किसी प्रकार की राजनीति चल सकती है। दूसरों के मामले में ध्यान न देकर अपने काम से ही मतलब रखें, वरना बिना बात के ही आप उलझ सकते हैं। दोस्तों व्यवसायिक व्यवस्था में सुधार करने की जरूरत है। कुछ कानूनी अथवा निवेश संबंधी जटिलताओं को सामना करना पड़ सकता है। ऑफिस के कार्य ऑनलाइन करने की वजह से कुछ दिक्कतें भी आएगी, लेकिन बाद में आपका हल भी हो जाएगा। स्टाफ अथवा कर्मचारियों से संबंधित कुछ दिक्कतें रहेगी। नौकरी में काफ़ी समय बाद आप अपना टारगेट हासिल करने में सफल होंगे। सरकारी नौकरी में भी कोई महत्वपूर्ण कार्यभार मिल सकता है। दोस्तों व्यावसायिक गतिविधियों से संबंधित अभी कोई भी महत्वपूर्ण निर्णय न लें। इस समय धैर्य और संयम रखने की जरूरत है। ऑफिस में नकारात्मक प्रवृत्ति के लोगों से दूरी बनाकर रखें और अपने काम पर ही ध्यान दें। अपनी कार्यप्रणाली में किए गए बदलाव से सकारात्मक परिणाम मिलेंगे। मीडिया और ऑनलाइन कार्यों में ज़्यादा ध्यान दें, इससे व्यवसाय को गति देने में सहायता मिलेगी। नौकरी में किसी भी सहयोगी के साथ व्यर्थ की बहस में न उलझें, वरना वो किसी कारण से आपको फंसा सकता है।
दोस्तों, आपके लव लाइफ में परिवार में सुख शांतिपूर्ण माहौल रहेगा। विपरीत लिंगी मित्र से मुलाकात मन को प्रभावित करेगी। दाम्पत्य जीवन में मधुरता रहेगी। प्रेम प्रसंगों के मामले में लापरवाही दूरियां ला सकती है। समस्याओं को सुलझाने में जीवन साथी और परिवारजनों का पूरा सहयोग मिलेगा। प्रेम संबंध में अपने लव पार्टनर की भावनाओं को कद्र करें। दोस्तों, पति पत्नी में भावनात्मक और विश्वासपूर्ण रिश्ता और गहरा होगा। प्रेम संबंध में जाहिर होने से पारिवारिक नाराजगी भी सहन करनी पड़ सकती है। पति पत्नी के बीच सामंजस्य रहेगा। प्रेम संबंध में भावनात्मक रूप से और अधिक नजदीकियां बढ़ेगी। दोस्तों, प्रेम संबंधों को विवाह में बदलने के लिए पारिवारिक में सलाह मशवरा हो सकता है। घर का वातावरण भी सकारात्मक बना रहेगा। घर के बड़े बुजुर्गों का आशीर्वाद और स्नेह भी घर की व्यवस्था को उचित बनाकर रखेगा। किसी मित्र से मुलाकात भी खुशी देगी। दोस्तों, आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए दोस्तों आपका स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो आपका स्वास्थ्य ठीक रहेगा। गैस और कब्ज जैसी समस्या से राहत पाने के लिए अपना आहार विहार ठीक रखें। महिलाएं अपने स्वास्थ्य का खास ध्यान रखें, इन्फेक्शन होने की आशंका है। दोस्तों, स्वास्थ्य में गिरावट महसूस हो सकती है, कमजोरी बुखार रह सकता है, इसलिए सावधान रहें। वर्तमान वातावरण से अपना बचाव रखें, नियमित जांच भी करवाते रहें। दोस्तों, इस समय पेट दर्द और भूख न लगने जैसी समस्या का सामना करना पड़ सकता है। हल्का आहार लें। दोस्तों, ज़्यादा थकान की वजह से सिर दर्द और कमजोरी महसूस हो सकती है। ध्यान और मेडिटेशन अवश्य करें, इससे स्वास्थ्य में सुधार आएगा। स्वास्थ्य को लेकर कुछ परेशानियां बनी रहेगी, लेकिन चिंता करने जैसी स्थिति नहीं है। थोड़ी सी सावधानी आपको स्वस्थ रखेगी। चलिए दोस्तों, बात कर लेते हैं आपके उपाय के बारे में।
दोस्तों, रोज सुबह स्नान निर्वृत होकर सूर्य भगवान को जल अर्पित करें। जल हमेशा सुबह के समय जल्द से जल्द देना फायदेमंद होता है। सूर्य की रोशनी तेज हो या चुभने लगे तब जल देने से कोई फायदा नहीं होता है। दोस्तों, जल देते समय तांबे के लोटे में जल भरें। इसमें चावल फूल डालकर सूर्य को अर्घ अर्पित करें। सूर्य संबंधित चीजें तांबे जैसे बर्तन, पीले या लाल वस्त्र, गेहूं, गुड़, वाणिज्य, लाल चंदन आदि का दान करें। दोस्तों, सूर्य भगवान को जल देने के बाद ओम आदित्य नमः मंत्र या ओम घृण सूर्याय नमः मंत्र का जाप करें। सूर्य को जल देते समय आपका मुख पूर्व दिशा की ओर ही होना चाहिए। यह उपाय करने से दोस्तों आपके घर में पूरे परिवार में सुख शांति प्रदान होगा।
दोस्तों, आप बात कर लेते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग हरा है और भाग्यशाली अंक 5 है। दोस्तों, भगवान सूर्यदेव का आशीर्वाद आपको प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में ओम सूर्याय नमः जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।